Hello students, welcome to PVR study. बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, इस समय class_9 की एनसीईआरटी मैथ आप पढ़ रहे हैं। आपका चैप्टर 7 बिल्कुल ख़त्म होने वाला है। आज ही आपका लास्ट चैप्टर है 7.4 और इसमें का क्वेश्चन नंबर सिर्फ दो और करने हैं, 5 एंड 6, बाकी हमने सब कर लिए हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर 5 मैंने लिखे हैं आपके सामने। आप देखिए यहाँ पे लिखा है आकृति 7.51 में, ऐसा बुक में क्वेश्चन था इसलिए मैंने वैसे लिख लिया, और वो आकृति ये है जो नीचे बनी है। इसमें क्या दिया है पहले आपको ये चीज़ समझना है, उसके बाद में क्या करना है वो हम आगे करेंगे। कह रहा है कि इसमें P R is greater than P Q, इस चिन्ह का मतलब होता है जिधर इसके दो मुँह होता है उसका मतलब होता है बड़ा है, और वैसे सी बी एस ई वाले अच्छे से जानते होंगे। तो इनका ये मतलब है कि जो पी आर है, मतलब ये लाइन ये पी क्यू से बड़ी है। बड़ी छोटी का मतलब ऐसे जान लो, अगर ये पी आर है तो ये पी क्यू छोट है, बस इतना जान लो, ठीक है। आगे कह रहा है पी एस, पहले उनको देखो पी एस कहाँ है, ये पी और एस, ये डाट में लाइन है, डाट डाट है, इमेजिन लाइन है। ये कोण P, O sorry Q P R, angle Q P R, यानी ये क्यू पी आर मतलब ये वाला जो कोण है पी पे जो बन रहा है उसको बाइसेक्ट कर रहा है, समद्विभाजित कर रहा है, ठीक है, इतना दिया है। कह रहा सिद्ध कीजिए, मतलब प्रूव कीजिए angle P S R is greater than P S Q है, ये हमें प्रूव करना है। सिंपल सा है, आप क्या करोगे, पहले लिखो जो दिया है, यहाँ पे लिखो त्रिभुज पी क्यू आर में, त्रिभुज पी क्यू आर में क्या है बच्चा, दिया है P R is greater than P Q, ये दिया है। आपको पता है पी आर बड़ा है, पी क्यू क्या है, छोटा है, ठीक है, इसमें कोई लफड़ा नहीं ना। हम सभी जानते हैं कि हमने त्रिभुज का गुण पढ़ा है, प्रॉपर्टी पढ़ा है कि बड़ी भुजा के सामने का कोण बड़ा होता है। तो भैया <clears throat> अगर हम देखें पी आर, तो पी आर के सामने कौन सा एंगल है? अरे तुम सीधा सीधा देखो यार, ये रेखा पी आर है, इसके सामने कोण 4 है ना, तो एंगल 4 क्या होगा, बड़ा होगा एंगल 3 से। 3 का मतलब पी क्यू के सामने का कोण, यानी पी क्यू के सामने का एंगल ये 3। ये कंडीशन होगी अप्लाई। रीजन लिख लोगे आप नीचे या फिर इसके आ, आ, बगल में, बड़ी भुजा के सामने का कोण, ठीक है, ऐसे लिख लो बस, बड़ी भुजा के सामने का कोण लिख लो भाई, बड़ी भुजा के सामने का कोण, मतलब आप समझ गए, मैंने बोला आपने सुन लिया, बड़ी भुजा के सामने का कोण, ये हो गया। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, वो क्या है, अगर आप देखो तो एंगल 1 इक्वल एंगल 2 है भैया, कोण 1 कोण 2 बराबर है। क्यों? ये मैंने कोण नाम इसलिए दे दिए जिससे आपको समझ में आए कि हम कहाँ के बारे में बात कर रहे हैं। ये एंगल 4 इधर वाला है, एंगल 5 इधर वाला है, जो ये लाइन आ रही ना ये ऊपर वाली, इससे जो कोण बन रहा है इसको 5 लिखा गया है, और जो इधर साइड बन रहा है उसको 6 लिखा गया है, ठीक है। ये बराबर इसलिए है चूंकि जो पी एफ रेखा इसे समद्विभाजित कर रही, आप इसे लिख दोगे, रीजन लिख दो पी एस क्या कर रही है? कोण कामा लगा के पी एस के बाद कामा लगाना, कोण क्यू पी आर को समद्विभाजित कर रही है। क्या कर रही है? समद्विभाजित। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे ये इक्वल है because P S bisects angle Q P R. Okay, इतना हो गया। अब देखो, अब हम बात करेंगे एक एक त्रिभुज में, चूंकि हमारे सामने दो त्रिभुज हैं। अगर हम बीच वाली को एक लाइन मान लें, मान लो इसको हमने पूरा पूरा अच्छे से खींच लिया ये लो, तो भैया एक त्रिभुज इधर बन रहा है बाबू, इधर बन रहा है ना, एक इधर साइड एक उधर साइड बन रहा है। तो हम पहले एक लेंगे पी क्यू एस और उसके बाद फिर ये पी आर एस, दोनों को अलग अलग लेकर के हल करेंगे। अब देखो यहाँ थोड़ी जगह कम है, इसको मैं मिटाऊंगा, आप लोग इसको लिख लो जल्दी से, आ, या फिर नोट कर लो, फिर मैं इसको मिटा के करूं, या फिर इधर साइड जगह है तो मैं यहाँ कर देता हूँ। ये लो, चलो ये लो, इधर जगह है तो मैं यहाँ कर देता हूँ। यहाँ दिख तो रहा है ना जहाँ मैंने लाइन खींचा है, लाइन के उधर दिख रहा है ना पूरा? नहीं दिख रहा, हल्के नीचे दिख रहा है बस। चलो ठीक है, गुड। यहाँ से इधर करूँगा, आप सभी लिखो एंगल पी क्यू एस में ना, हाँ पी क्यू एस में देखो बच्चा, इसमें एंगल सिक्स जो है पी क्यू एस में एंगल जो सिक्स है बच्चा, इधर वाला एंगल वो वन एंड फोर के बराबर होगा। देखो मैं बताऊंगा क्यों अभी, ये angle one plus angle four होगा। ये क्यों होगा पता है आपको? आपने त्रिभुज की प्रॉपर्टी पढ़ा है, उसके अकॉर्डिंग क्या होता है। आप अगर ये कोण लो, ये कोण जो मैं बता रहा हूँ, इधर साइड जगह हो तो मैं बना देता हूँ, कहाँ बनाऊँ, नीचे बना के समझा देता हूँ। देखो अगर मैं एंगल सिक्स की बात करूँ, एंगल सिक्स चूंकि यहाँ बन रहा है, ये लाइन भी ऐसे गई है, और हमने ये कोण लिया पी क्यू एस, तो हमें पता है ये क्या है, बाह्य कोण है, ये एक्सटीरियर है कि इंटीरियर है? ये एक्सटीरियर एंगल है बच्चा, ये छठा क्या है, एक्सटीरियर एंगल है। तो जो एक्सटीरियर एंगल का सम होता है, यानी एंगल छः जब तुम जोड़ोगे तो इनके ये जो कोण है इसको छोड़ करके, इसके पीछे वाला जो एक कोण है उसको छोड़ करके बाकी शेष इसके और इसके योग के बराबर होता है। ये त्रिभुज की प्रॉपर्टी आपने बेसिक वाला पढ़ा होगा, जब मैंने स्टार्ट किया था इंट्रो में, उसमें पढ़ाया था ना, नहीं पढ़ा तो कमेंट करके बताना, मिल जाएगा। ठीक है, ये समझ में आया। तो इस कारण से हम जो एंगल सिक्स का वैल्यू है वन प्लस फोर के बराबर कर सकते हैं। ठीक है, इसको तुम लोग दोगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। चलो लिखो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं, हम फटाफट आगे बढ़ते हैं। अब ये फर्स्ट हो गया, ये आप सभी जानते हो। इसी तरह से लिख लो, इसी प्रकार, इसी प्रकार त्रिभुज पी आर एस में, किसमें, पी आर एस में, पी आर एस में बच्चा क्या है भैया, इसमें भी एक बाह्य कोण है पांच वाला, अगर देखो तो जैसे मैंने अलग बनाया था, तो इसमें तुम लिख सकते हो एंगल फाइव इक्वल एंगल कौन कौन सा? एंगल पाँच का, अगर इसको पाँच को बाह्य कोण मानोगे तो इसके अंदर के दो और तीन ना, angle two plus angle three, ये इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब देखो ये दो पार्ट में हल हो गया, एक तो हाँ इधर हल हुआ था, ये इतना था, समझ रहे हो ना, एक तो ये हल हुआ था इतना और एक इधर हल हुआ है। इसको लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं। बहुत जल्दी करो भाई, आगे बढ़ते हैं फटाफट, बहुत जल्दी करो फास्ट। चलो अगर अब आप समीकरण एक और दो देखो पीछे बैक करके, तो हमें इक्वेशन नंबर फर्स्ट का वैल्यू इतना दिया है, इक्वेशन नंबर सेकंड का वैल्यू इतना दिया है, दिया है ना भाई। एंगल सिक्स बराबर इतना दिया, एंगल फाइव बराबर इतना दिया है, ये दिया है ना। तो हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। और अगर हम इसकी जगह पे मान रख दें एंगल सिक्स और ये ग्रेटर देन और ये एंगल फाइव, तो ये भी ठीक है। क्यों ऐसा किया? समीकरण एक और दो अगर आप देखो तो आपको मिल जाएगा, ये समीकरण एक का मान है, ये समीकरण दो का मान है, इतना दो का मान है, इतना एक का मान है। और मैंने समीकरण एक और दो से इसको भी बराबर कर सकते हैं। आप नीचे आप देखो, यही तो करना था, ये यही तो करना था ना। क्यों करना था? देखो हमें क्या करना है, यस और जो उसमें दूसरा वाला कोण है इन दोनों में, यानी पी एस आर और पी एस क्यू, इन दोनों को कंपेयर करके हमें पी एस आर को क्या करना है, बड़ा दिखाना है। तो हो गया बड़ा, नीचे लिख लो सिद्ध हुआ, क्या लिखोगे, सिद्ध हुआ या फिर इति सिद्धम। ओके, तो सभी बच्चे नोट कर लो। आज का ये वीडियो इतना ही, आज थोड़ी छोटी क्लास उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। आप सभी वीडियो को खूब शेयर करो, आपको पूरा कंप्लीट कोर्स यहाँ पे मिलेगा यूट्यूब पे। सिर्फ एक क्वेश्चन इसमें और है, उसको भी मैं करवा दूंगा अगले वीडियो में। ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, आठवां चैप्टर आपका शुरू होगा इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर। बहुत बहुत thank you आपको पूरा वीडियो देखने के लिए। आप इसे अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो शेयर करें। अगर आपने ऐप में कोर्स लिया है तो भैया PVRstudy ऐप में तो आपको पूरा कोर्स मिल गया होगा अच्छे से, आप डाउट भी पूछ पाएंगे। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो आज ही डाउनलोड करें PVRstudy ऐप। जय हिंद। कमेंट करके बताना अगर कोई डाउट होगा, निसंकोच कमेंट करना यूट्यूब पे।